सब इतुर生 हलो तो Rede हेलो फ्रेंड लिवाज़ प्री पतेल राखर अश्यियीव वाला जो हमारा चे Mississippi चल रहा है उसमें आज हम सीखने वाले कौची रेसिड्यू ठीर मैं आगे के लेक्चर में बताया था कि कौची रेसिड्यू में नया कुछ नहीं करना है सबके residue find करके जो हमारी 4 method सी कुछ से 2 pi i sum of residue करके छोड़ देना है तो ये जो sum होगे उसमें कहीं पे भी मैं residue find नहीं करने वाला residue आपको find करना है मैंने आपको method सिखाई है अलग-अलग method से find करो मैं आपको hint दे दूगा कौन सी method है आपको ही find करना है और last में 2 pi i sum of residue residue भूल जाओ लेको simple residue में हम check नहीं करते थे point अंदर बार कोई condition हमें यहाँ पे नहीं देते थे यहाँ पे हमें क्या करना है देखे sum number 1 में हम circle बनाते है mode z is equal to 2 का तो आपको पताएं कि इस इंटर 0 0 ऐसे sum हमने कौची integral theorem and कौची integral formula में किया है radius 2 clear तो अभी point देखो z plus i इसको हम compare करते है z minus z 0 के साथ तो z z cut हो जाएगा z 0 is equal to minus i minus i को हम x plus or minus i y के साथ compare करें तो x तो है नहीं 0 है और y क्या है minus 1 मतलब 0 minus 1 हमारा point है जो हमें check करना है और हमें पता है कि 0 minus 1 यहाँ पर कहीं पर नीचे आएगा minus 2 से पहले तो आजाएगा ना अंदर मतलब point inside एक point देके तो inside ही होगे एसे दो-दो point देते हैं तो कभी outside की बात हो सकती है लेकिन एक point में तो inside ही होगे वारना तो sum नहीं करें जीरो करके छोड़ाएगे तो यहाँ पर मैं आपको पूछता हूँ कि कौन सी method आएगी तो आपको पता चल गया कि z आपका z 0 तो आपको यहाँ पर मिल गया simple z 0 आपको मिल गया तो I hope कि आपको पता चल गया हो कि method number 4 आएगी मैं नहीं case 4 हमारा method number 4 वो आएगा method number 4 z tends to z 0 z minus z 0 f of z z tends to z 0 limit अभी आगे के lecture में यह आपने revise कर के आए हो तो वो method आप apply करोगे चलो मैं आपको residue find करके दे देता हूँ residue z 0 is equal to minus I पे तो z tends to minus I limit z minus z 0 यहाँ पर क्या आएगा z 0 आएगा और यहाँ पर क्या आएगा f of z आएगा अभी इसका simplify करते है z tends to z 0 z tends to minus I limit z plus 1 देखना simple यह जो हमारा theorem था z plus 1 minus I है यहाँ पर हमें plus 1 करना पड़ेगा यहाँ पर हमारा minus 1 z minus I हमने लिख लिया clear है f of z हमारा क्या है बाजो में लिख लो z square minus 4 z plus 4 upon z plus i यह गया cutting cutting बस अभी इतना जीतना बचा है z square minus 4 z plus 1 उसमें सारी value हमें रखनी है z tends to i की नीचे तो denominator में कुछ बचा नहीं तो tension लेने की जरूरत नहीं है plus 4 minus i का square अभी इसकाम क्या करेगे minus i का square plus i square plus 4i plus 4 i square equal to minus 1 plus 4i plus 4 तो 4i plus 3 आपका answer आएगा इसमें नीचे एक ही point है तो 4i plus 3 बस अभी from कौची integral कौची residue theorem क्या करेगे जो हमारा सम है z square minus 4 z plus 4 z plus i dz 2 pi i sum of residue वहीं सम कहा करना एक ही तो residue है तो 2 pi i 4i plus 3 इसको हम simplify करना है तो कर सकते हैं अंदर ले जाते हैं चलो 4 to the 8 pi i square plus 6 pi i square minus 1 तो minus 8 pi plus 6 pi i इसमें से मैं common निकालता हूँ कितना दो निकलेगा common 2 pi मैं common निकालू तो यहाँ पे 3 बचेगा 3i minus 4 तो यह आपका final कौची residue वाला answer तो करना कुछ नहीं है जास आपको जैसे residue find करते थे वैसे residue पहले find कर लो residue find करने के बाद पहले तो pole find कर लो कौन से है वो यह जो हमारी condition है उसके अंदर दिये गए है कि नहीं दिये गए वो find out कर लो अंदर है तो करना देखो एक ही point अकर होगा तो वो तो अंदर ही होगा उससे तो आप भूल जाओ अगर एक से clearly दिख रहा है यो जो जैड माइनस 1 का square है तो 1.11 है दो बार और एक हमारा 3 है माइनस 3 मतलब 3 की तो यह point clear दिख रहा है कि बाहर होगा तो इसको तो हम cancel ही कर देगे बचेगा क्या यह अंदर वाला इसकी वज़त से आप residue find करो तो हो जो method number 1 थी m वाली याद करो method number 1 m वाली थी power order वाली तो वो आप करोगे तो answer क्या आएगा मेरे पास answer लिखे हुए है इसके आपका answer क्या आता है minus 1 by 4 answer आता है तो फिर आप residue find करोगे तो 2 pi i sum of residue इसका simplification करोगे तो 2 2s आ तो minus pi i by 2 yes minus pi i by 2 yes minus pi i by 2 इसका आपका answer आता है अभी same इसमें आप check तरहो देखो हर एक जगा पर इन लोगोंने 2 ही दिया है circle बनाओगे 0 0 2 radius है 0 2 minus 2 0 यहाँ पर point कौन सा है एक 1 देखो z square minus 1 equal to 0 तो z square equal to 1 तो z equal to plus 1 and minus 1 यह minus 3 है तो 3 आएगा तो plus 1 minus 1 तो अंदर ही है तो इसके लिए भी residue find करो इसके लिए भी find करो और इसके लिए आप क्या करोगे बार होगा point 3 0 तो इसके लिए residue find करने की ज़रूरत नहीं है इसके लिए भी आप method यूज़ करोगे तो आपका answer कितना आता है ज़र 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 कर ओके अपका answer अब वो लास्ट वाली method यूज़ करना method 4 ज़र टेंस ज़र देखो यहां पर जो आपने यूज़ की न वह सही method apply करना 1 by 1 आपके answer आएगे मैं आपको answer दे देता हूँ minus 1 के लिए 1 by 8 and plus 1 के लिए minus 1 के लिए 1 by 8 and plus 1 के लिए आपका answer आएगा minus 3 by 4 फिर आप करोगे 2 pi i sum of residue बस इसका simplification आप कर दोगे तो आपको कुछ यहां पर answer आता है minus 5 pi i by 4 तो आपके mind में clear हो रहा है कि sum of residue में कुछ नया नहीं बता मतलब आगे के जितने हमने sum की है उसमें कोई condition ऐसी ले लो कि sum में sum हम कर सकते है तो sum करने के बाद just आपको 2 pi i करके sum of residue लिख देना है same मैंने 2 sum homework में दिया है condition देखो ऐसा sum मैंने करवाया दे इसमें मैं आपको center बोल दीता हूँ 0 1 done z tends to z 0 के साथ compare z minus z 0 के साथ आप compare करोगे तो यह गया z 0 equal to i आएगा i मतलब 0 and 1 और radius 2 है ऐसा हमने circle लिया है तो यह circle दिया है simplify simplify करोगे z square plus 4 है तो point कौन से आएगे plus 2i minus 2i plus 2i बार आएगा plus 2i आपका point अंदर होगा आपको plus 2i के लिए ही find करना होगा यह point बार होगा और आपका answer इतना है 2i plus 3 upon 2i और जो दूसरा sum है देखना इसमें मैंने जो बोला center निकाल दो radius आपको पता है 2.z square plus 4 को 0 के साथ sum compare करोगे तो z square is equal to minus 4 मतलब minus 4 मतलब 2 का square और i का square मतलब plus or minus 2i तो इसमें minus 2i बार होगा plus 2i अंदर होगा और यह last sum है इसमें ऐसी condition दी है तो इसमें center आपको खुद निकलना है radius निकालनी है आपका answer 1 by 2 एगा एक काई residue मिलेगा दूसरे का किसी का नहीं मिलने वाला सारे point बाहर है इसको आप 2 pi i sum of residue में रखोगे तो आपका पाई यह answer आएगा तो दोस्तो कोची residue कोई नया topic नहीं है अगर आपको residue अच्छे से आता है तो last में just आपको 2 pi i sum of residue करना है दूसरी चीज residue कितने के find करने है जो इस condition के अंदर है वही condition के बार है उसने तो answer ही zero all the very best